So guys, we have a new press release in income tax on ITR filing of financial year 2021 as on 16 December. ये Press Release आपको मिल जाएगी मेरे telegram में। सो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन को प्रेस कर लो ताकि आपको सारी अपडेट्स मिलती रहें। और GST में हमने डिस्कस किया था गाइस, अगर आपने जीएसटीआर थ्री बी में कुछ गलत पेमेंट कर दी है तब आपको क्या करना है, उसके ऊपर एक इंपॉर्टेंट रिलीफ ऑर्डर आया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, वीडियो लग जाएगी आई बटन पर, आप जाकर देख सकते हो। आज हम बात करेंगे रिगार्डिंग ITR Filing, तो प्लीज आप वीडियो को एंड तक देखना और अपना सपोर्ट जरूर दिखाना कमेंट करके। तो बताया जा रहा है गाइस 3.59 crore income tax return already file हो गई है on the new e filing portal. और जो नंबर ऑफ रिटर्न्स फाइल हो रही है per day, number of ITR filed per day has crossed 6 lakh and increasing every day as the extended due date of 31 December is approaching. क्योंकि 31 दिसंबर डेट है और साथ में एनकरेज किया जा रहा है कि आप फाइल करो रिटर्न और साथ में ई वेरीफाई करो, चाहे ओटीपी है या DSC है। और आपको पता है गाइस ओटीपी आने में कितना प्रॉब्लम हो रहा है। एक तो क्लाइंट शेयर नहीं करता जब टाइम से आता है, और वो तो वैसे आता ही नहीं है ओटीपी। DSC में क्या एरर आ रहा है, पैन मिसमैच का एरर आ रहा है, टैक्स ऑडिट यूटिलिटी में क्या एरर्स आ रही हैं। अगर आप ड्राफ्ट में काम करते हो तो वर्जन चेंज होता है तो वो ड्राफ्ट तुम्हारा सेव नहीं हो रहा, उसी के ऊपर काम नहीं किया जा रहा है। जो कंपनीज रिटर्न फाइल करते हैं कंसेशनल रेट के लिए फॉर्म फाइल करने हैं, वो फाइल नहीं हो रहे हैं। बताता है कि फॉर्म फाइल करना है और जब फाइल करने बैठो वो फाइल नहीं होता। तो कितने एरर्स आ रहे हैं और हमें ये Press Release निकाल के ये बता रहे हैं कि ITR Filing हो रही है, कोई एरर नहीं आ रहा है, हमें इसलिए नंबर्स बताए जा रहे हैं। तो आपको कमेंट बॉक्स में अपना सपोर्ट दिखाते रहना है, अपने एरर्स लिखते रहने हैं ताकि हम आगे बात करते रहें। और साथ में बोला जा रहा है कि आप रिटर्न फाइल करो बेस्ड ऑन फॉर्म 26 AS and AIS। जैसे आपको मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि AIS में कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी है जो मतलब शेयर्स की अगर सेल परचेज की बात करते हैं तो वहां पे कॉस्ट आती है। अगर आप अपने कैपिटल गेन में इन्फ्लेटेड कॉस्ट दिखाते हो, इंडेक्सेशन करते हो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के लिए, तो डिपार्टमेंट को तो पता नहीं लग रहा, वो आपको नोटिस भेज रहा है, नोटिस भेज रहा है तो आपने रिटर्न ऑलरेडी फाइल किया है, उसको रिवीजन के लिए बोला जा रहा है। तो काफी पॉइंट्स ऐसे हैं जो हमारा टाइम कंज्यूम कर रहे हैं, बिकॉज हमें 9 और 9C भी फाइल करनी है, इसीलिए हम डेट एक्सटेंशन की मांग कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो वो आपके सपोर्ट के बिना पॉसिबल नहीं है, बिकॉज डेली रिमाइंडर्स आ रहे हैं कि फाइल कर दो रिटर्न, 2 मिनट का काम है, मैगी नूडल की तरह काम रिटर्न फाइल हो रही है। तो प्लीज अपना सपोर्ट जरूर दिखाना। ये आपको telegram में मेरी Press Release मिल जाएगी। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। टिल देन गुड बाय। और GST की वीडियो जरूर देख लेना, वीडियो लगेगी एंड वीडियोस में।